क्या आपको पता है दोस्तों जे जे स्मिथ का जो रिकॉर्ड है ना अगेंस्ट उगांडा सबसे बेहतरीन रिकॉर्ड है। और लास्ट मैच में भी स्मिथ ने दोस्तों बॉलिंग से पॉइंट्स दिए थे और चार ओवर कंप्लीट किया था बहुत दिन बाद। तो इस मैच में आप क्या उनको कैप्टन बना सकते हो? मैं आपको बोला हूं अगर आप ग्रैंड लीग खेलते हो तो जरूर बनाओ, बोथ कंडीशन में, specially if they gonna bat first. अब मैं क्यों बोला कि बैट फर्स्ट, नमीबिया अगर बैट फर्स्ट करता है ना तो स्मिथ का बहुत ज़्यादा चांसेस रहेगा कि आपको वो बैटिंग से भी पॉइंट्स दे। डिटेल्स में एनालिसिस करेंगे इस वीडियो में दोनों ही टीम के बारे में, ग्रैंड लीग स्मॉल लीग दोनों ही टॉपिक डिस्कस करेंगे। पसंद आएगा आपको वीडियो में, आपको शुरू में बता रहा हूँ, जरूर से वीडियो पूरा देखना और इससे आपको इतना इंफॉर्मेशन मिलेगा कि आप एक बहुत बेटर टीम क्रिएट कर पाओ। बाकी प्लेयर्स के ऊपर है। एनालिसिस स्टार्ट करते हैं, लाइक करके स्टार्ट रखना। अगले मैचेस के कवरेज अपडेट डेमो टीम के लिए देखो मंडे से स्टार्ट होगा स्पेन टी टेन। अभी मैं त्रिनिदाद टी टेन कवर कर रहा हूँ। करंट टी ट्वेंटी सीरीज जो मैं ये वाला है आईसीसी वर्ल्ड कप क्वालिफायर, उनके मैचेस कवर कर रहा हूँ। एंड बहुत ही जल्द जो वुमेन्स मैचेस होंगे या फिर अदर्स एसोसिएट कंट्रीज के मैचेस होंगे उनके एक्सक्लूसिव कवरेज करूंगा। कहाँ पे? टेलीग्राम पे एंड यूट्यूब पे। तो अगर आप चैनल में न्यू हो, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करते हुए नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो और जुड़ जाओ टेलीग्राम, क्योंकि after toss coverage update demo team मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर करूंगा। आते हैं एनालिसिस में। वंडरस क्रिकेट ग्राउंड विंडहोक में होगा ये मैच, 160 यहाँ पे ऑन एन एवरेज बन जाते हैं। पिच प्रीव्यू में 10 आउट ऑफ 10 मैचेस में दस तीन बैट फर्स्ट सात बैट सेकेंड विन किया था दोस्तों इस टूर्नामेंट से पहले। करंट टूर्नामेंट में पांच मैचेस में चार बार चेजिंग टीम ने विन किया, मतलब चेजिंग स्लाइटली बेटर है, बट डेफिनेटली इस मैच को नमीबिया डोमिनेट करेगा, तो उनके फेवर में ही टीम रखो। अगर चेस करता है तो और भी ज़्यादा बेटर हो सकता है। नमीबिया के प्लेयर्स ध्यान देना, निको दविन बहुत ही अच्छे फॉर्म में और दोस्तों इस मैच में भी आपको बड़े स्कोर बनाते हुए दिख सकते हैं। बढ़िया कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन रहेंगे और खास करके मैंने नोटिस किया चेजिंग के टाइम पे इस बंदे का दोस्तों रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा रहता है। तो दोस्तों बैट फर्स्ट भी बना सकते हो but bat second while chasing जरूर कैप ट्राई करना। माइकल वैन लिंगन इस मैच में लेना जरूरी है क्योंकि ओपोनेंट ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है। स्पेशली अगर मुझे मेरे से पूछोगे तो उगांडा से कुछ ही प्लेयर्स अच्छे हैं, रियाजत अली शाह, फिर दिनेश नकरानी जैसे प्लेयर्स, और ज़्यादातर बॉलिंग यूनिट बेटर नहीं है। तो मुझे बड़ा स्कोर बनते हुए दिख रहा है माइकल वैन लिंगन या फिर निको दविन से। जॉन फ्रीलिंक दोस्तों देखो अभी स्मिथ बॉलिंग करने लगा है ना, ये बंदा जब से बॉलिंग करने लगा है और डेविड वीजे आ चुके हैं टीम में, तो उनका इंपॉर्टेंस रिड्यूस हो गया। ग्रैंड लीग में रोटेट ड्रॉप कर सकते हो, इवन स्मॉल लीग में भी रोटेट ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो जॉन फ्राइलिंग को, बट हाँ बैटिंग से प्रमोशन होता है क्योंकि इरास्मस का ये बेस्ट प्लेयर है फ्राइलिंग।
जी मैरी इरास्मस एसोसिएट कंट्रीज के बेस्ट ऑफ बेस्ट प्लेयर है, बेस्ट बैट्समैन है, बैटिंग लास्ट मैच में आया ही नहीं था, अगर आता तो बड़े स्कोर दिखते आपको। बैट फर्स्ट होगा तो जरूरी अपने पोजीशन वन डाउन पे ही बैटिंग करेंगे, कमाल के प्लेयर है, बाय डिफॉल्ट पिक होना चाहिए मैरी इरास्मस। यहाँ पे एक चीज़ हो सकता है, लेफ्ट अगर आउट हुआ तो लेफ्ट को प्रमोट टीम कर सकते हैं जैन फ्रेलिंग को, बट मुझे लगता है बैट फर्स्ट इरास्मस खुद आएंगे वन डाउन। स्मिथ आने वाले हैं दोस्तों। उसके बाद आ, अगर आप देखोगे बेसिकली क्या हो रहा है कि लेफ्ट के बाद लेफ्ट, राइट के बाद राइट आ रहा है। जे स्मिथ राइट हैंडेड है, डेविड वीसे भी राइट हैंडेड है, दोनों आप दोनों अब बंदा आपको फिनिश करते हुए दिखेंगे। फ्राइलिंग को टीम दोस्तों अभी टू डाउन बैटिंग करा रहा है, इरास्मस बेसिकली वन डाउन खेलते हैं, Smith three down and David Wiese, उसके बाद फिर जेपे कोएट्जे, फिर जैन ग्रीन। ज़्यादा रोल रहा नहीं अब तक कोएट्जे एंड ग्रीन का, तो फिलहाल इनको मैं ड्रॉप करूंगा। जैन निकल लॉफ्टी टन अभी अगर पार्ट टाइम बॉलिंग नहीं करते तो इंपॉर्टेंस बहुत ही कम है। बर्नर्ड स्कॉल ने चार ओवर डाला था और करेंटली इन्फॉर्म लुंगामिनी ने तीन ओवर। एक चीज़ क्या है कि लुंगामिनी से टीम ओवर ज़्यादातर मैच में कंप्लीट कराता नहीं है। ये अगर एक पहला एक आधा ओवर में बहुत पिटाई हो गया तो इसको शायद टीम बाद में बॉलिंग ही ना कराए, तो इसलिए ये सेफ पिक नहीं हो सकता, क्योंकि फ्रीलिंग का लास्ट मैच में सिर्फ एक ओवर मिला था। अगर ये एक आधा रन और दे देता लुंगामिनी, लाइक दस रन का पहला ओवर दे देता तो शायद इसको टीम बाद में बॉलिंग नहीं कराता और फ्रेलिंग से दोस्तों ओवर कंप्लीट कराते। तो बेसिकली कुछ ऐसा होता है इन दोनों के बीच over distribution. Opening bowling Bernard Scholtz, David Wiese और जे जे स्मिथ। दोस्तों David Wiese, G Erasmus and J J Smith करते हुए आपको दिखेंगे डेथ में bowling. Overs distribution last match में देखोगे तो इरास्मस ने डेथ किया था, बट इस टीम से basically David Wiese, J J Smith and John Frylinck आपको डेथ करते हुए दिखेंगे। लास्ट मैच में सिचुएशन अलग था, टेल एंडर्स थे तो बात अलग था। लुंगामिनी ने छः दस बारह डाला, स्मिथ ने तीन पाँच चौदह अठारह दोस्तों। और यस, इरास्मस का डालने का एक बड़ा रीज़न था रैन बॉल डेथ में, फिनिशिंग में था। बर्नस कोल एक नौ ग्यारह तेरह, डेविड विजे दो चार सोलह बीस डेथ में डाले थे विजे और पावर प्ले में डाले थे। ए, स्मिथ दोस्तों वन चेंज बॉलिंग किया था एंड डेथ में बॉलिंग किया था। लास्ट मैच में फ्रेलिंग को सिर्फ एक एक ओवर डलवाया गया फ्रेलिंग से, तो बेसिकली इतने कम ओवर ये डालते नहीं है, शायद दो तीन डाल दे इस मैच में, तो लुंगामिनी या फिर स्मिथ का ओवर क्रॉप होगा। बेसिकली मुझे लगता है बर्नस कोच डेविड विजे आपको हंड्रेड परसेंट चार चार ओवर करते हुए दिखेंगे इस मैच में भी। सीरीज से पहले के प्लेयर्स के रिकॉर्ड, निको दविन 28 का एवरेज टी ट्वेंटी इसमें बहुत ही अच्छे फॉर्म से जा रहा है बंदा। Recently Namibia and Zimbabwe T twenty I series में दोस्तों one of the top performer था निको दविन और नमीबिया को विन भी कराया था सीरीज। यहाँ पे रिकॉर्ड रिव्यू कर सकते हो इनके। David Wiese definitely important option रहेंगे आपके लिए। फ्रेलिंग 43 मैच में 59 विकेट, एक अच्छा विकेट टेकर है, बट इनके क्या बात है, स्मिथ आने के बाद इनके ओवर थोड़े से क्रॉप हो सकते हैं दोस्तों, बट डेफिनेटली एक ओवर डालने वाला बॉलर नहीं है, अच्छा प्लेयर है दोस्तों जो आपको बैट बॉल दोनों से फैंटेसी वैल्यू प्रोवाइड बेसिकली करा देता है फ्राइलिंग।
स्मिथ सैंतीस मैच उनचालीस विकेट और ये अभी बॉलिंग करने लगे दोस्तों। Recently finish T twenty series में भी इन्होंने डिसेंट नंबर ऑफ ओवर्स डाले थे। कहाँ पे ये रहा Namibia versus Zimbabwe last series, जहाँ पे निको दविन सबसे ज़्यादा रन पाँच मैच दो सौ तीन, उसके बाद लिंगन पाँच मैच में एक सौ उनतीस, फ्राइलिंग का पाँच मैच में सौ, फ्राइलिंग कई बार प्रमोशन हुआ था, इरसमस पाँच मैच में एट्टी सेवन, स्मिथ पाँच में एट्टी फोर, जेपी कोएजे पाँच में चौवालीस। बॉलर में से सबसे ज़्यादा ओवर आ, किसका किसका था दोस्तों? सबसे ज़्यादा ओवर था इरासमस पाँच मैच में उन्नीस, स्मिथ ने पाँच मैच में सिर्फ बारह ओवर पाँच विकेट, बट देखो फ्रेलिंग भी पाँच मैच में सिर्फ सोलह ओवर सोलह ओवर डाला, decent number of overs but सिर्फ पाँच ही विकेट है। स्कोल्स सबसे ज़्यादा, उसके बाद इरासमस एंड स्कोल्स दोनों ने पाँच मैच में उन्नीस उन्नीस ओवर डाला, बाकी ओवर सबके डिस्ट्रीब्यूट है। लुंगामेनी ने पाँच मैच में चौदह ओवर डाला, दो विकेट निकाला। अब आता हूँ मैं उगांडा के तरफ। अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया दोस्तों, फटाफट से वीडियो को लाइक करो, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और जुड़ जाओ टेलीग्राम, जहाँ पे आपको फाइनल अपडेट डेमो टीम मिलेंगे। उगांडा से अगर आप देखोगे प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर में सैमन सिसाजी आपको ओपन करते हुए दिखेगा रौनक पटेल के साथ, रॉकजर मुकोसा आने वाले दोस्तों वन डाउन। अब देखो इनका बैटिंग में सैमन सिसाजी का हेड टू हेड में एक नॉक शायद 50 प्लस नॉक था, अभी भी मुझे याद है, बट डेफिनेटली एक मस्ट बी प्लेयर नहीं है क्योंकि स्लाइटली ये हिट और मिस है। रौनक पटेल डिसेंट प्लेयर है बट इस मैच में शायद मैं ना लूँ। रोजर मुकुसा नौ ही रन बनाया। Riazat Ali Shah best of best batsman है इस टीम का, 47 रन दो विकेट, बाय डिफॉल्ट पिक है दोस्तों आपके लिए Riazat Ali Shah. Ball first captain भी बना सकते हो, बहुत ही अच्छे बॉलर है। बट एक चीज़ क्या है पता है, ये जो टीम है ना, कौन, उगांडा, ये रियाजत अली शाह को दोस्तों यूज़ ही नहीं करते हैं। मुझे लगता है ये बेस्ट प्लेयर है रियाजत अली शाह, बट दिनेश नकरानी या फिर उगांडा के मैनेजमेंट इनको बहुत ज़्यादा दोस्तों इग्नोर करते हैं, कई बार ओवर ही कंप्लीट नहीं कराता है, ठीक है। ब्रायन मसाबा ने एक ही ओवर डाला सात जीरो, दिनेश नकरानी चार अट्ठाईस पे जीरो, इंपॉर्टेंट ऑप्शन रहेगा दिनेश नकरानी भी। रियाजत एंड दिनेश दोनों मस्ट बी प्लेयर है। Kenneth Waiswa do not ball, bat, अगर बॉलिंग फर्स्ट होता है तो बिलाल हुसैन यूज़ कर सकते हो, डेथ में आ सकते हैं आपके लिए। हेनरी सेनोंडो चार ओवर डाला था लास्ट में, एक विकेट भी निकाले थे दोस्तों। ओबुआ हुआ एंड अल्पेश रमजानी, अल्पेश रमजानी का बैटिंग ऑर्डर मैंने बहुत नीचे कर दिया। अल्पेश रमजानी आपको basically two down batting, three down batting करते हुए दिखेंगे। ये रहा ना रियाजत अली शाह, उसके बाद मुझे लगता है क्या अल्पेश रमजानी आएंगे एंड दिनेश नकरानी आएगा, ठीक है। अल्पेश इतना नीचे खेले नहीं खेलेगा, अल्पेश इस टीम का प्रमुख बॉलर बन चुके हैं अभी और बहुत अच्छा बैटिंग भी कर लेता है, बाय डिफॉल्ट पिक होना चाहिए अल्पेश रमजानी। Opening bowling Bilal Hussain, Riyazat and Alpesh Ramjani. Death में Dinesh Nakrani, Bilal Hussain, Henry Senondo. Overs distribution Bilal Hussain एक तीन उन्नीस, रियाजत अली शाह दो चार नौ ग्यारह, अल्पेश रमजानी पाँच सात तेरह सोलह, दिनेश नकरानी छः आठ अठारह बीस, हेनरी सेनोंडो दस बारह पंद्रह सत्रह और ब्रायन मसाबा चौदह। बेसिकली डेथ में मतलब एंडिंग के ओवर्स दिनेश नकरानी अठारह और बीस ओवर डाला, रियाजत ने power play and middle over में ओवर खत्म कर दिया। बिलाल हुसैन एंड दिनेश नकरानी ने डेथ में बॉलिंग किया, हेनरो सेनोंडो ने भी थोड़े बहुत किए पीछे के बॉले ओवर सत्रह, पंद्रह, सत्रह और तेरह, सोलह डाला अल्पेश रमजानी। दोस्तों ये सीरीज से पहले के प्लेयर्स के रिकॉर्ड है, रिव्यू कर सकते हो। यहाँ पे मैं कुछ प्लेयर्स के बारे में आपको बताऊंगा। एक हुआ सेसाजी, रिसेंटली 59, 22, 18, 40, ये थोड़े से हिट और मिस है, बट बीस अठारह दो नॉक छोड़ो तो दो अच्छा नॉक भी है इनके पास, 59, 40 एक एंड डोमेस्टिक ओडीआई में एक 48 भी है, तो डिसेंट परफॉर्मेंस दे रहा है। बत्तीस का एवरेज चाहो तो ट्राई कर सकते हो, ठीक है। रौनक पटेल तैंतीस मैच उनतीस का average six hundred sixty seven run, recently T twenty में forty five thirty seven thirty. दोस्तों ये one of the best player है इस टीम का, मुझे बहुत बेटर लगता है compare to any other player, जरूर ट्राई कर सकते हो रौनक पटेल को। कैनेथ वैसवा कुछ ऐसा रिकॉर्ड है यहाँ पे। अब मैं आपको दिखाना चाहूँगा अल्पेश रमजानी, तीन विकेट चार रन एक विकेट छत्तीस दो विकेट दो विकेट उनचालीस दो विकेट, ट्वेंटी आई में पच्चीस मैच में forty six wicket eighty five over चार सौ ग्यारह रन। ये इस टीम का मुझे अभी जेम प्लेयर लगते हैं दोस्तों अल्पेश। दोस्तों मस्ट भी प्लेयर होना चाहिए आपके लिए अल्पेश रमजानी। रियाजत देखो 49 मैच में 35 विकेट बट 104 ओवर डाला है, ठीक है। इसके ओवर्स बहुत कट होते हैं दोस्तों, बहुत कट होते हैं। सैंतीस थर्टी सेवन का एवरेज है इनका टी ट्वेंटी में, one thousand plus one thousand one hundred twenty two run है। बट रिसेंट देखो टी ट्वेंटी में जीरो रन दो विकेट, इकतालीस रन बॉलिंग नहीं दिया, चार रन एक विकेट, चौदह रन जीरो विकेट, तीस रन एक विकेट। कई बार इनसे बॉलिंग नहीं कराता, एक या दो ओवर डलवा जाता है। दिनेश नकरानी चौवालीस मैच चौवन विकेट। ये कुछ प्लेयर्स अल्पेश, रियाजत, दिनेश मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगा। यहाँ पे इनके जो दूसरे बॉलर है हेनरी सेनोंडो चौंसठ मैच में 69 विकेट, फ्रैंक नसुबुगा 50 में बावन, डिसेंट ऑप्शन है। बिलाल हुसैन बहुत अच्छे प्लेयर है, रिसेंटली टी ट्वेंटी में तीन दो दो जीरो तीन। अगर बॉल फर्स्ट होता है ना बिलाल ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये डेथ में भी बॉलिंग कराता है, बट हाँ बहुत बार पिटाई भी इसका बहुत ज़बरदस्त होता है। And Sesson Sesazi and Raunak Patel decent choice रहेंगे। तो ये मैच नमीबिया स्ट्रॉन्ग तो है बट वन साइडेड बहुत ज़्यादा नहीं होगा। आपको डिसेंट फाइट देते हुए दिखेंगे Namibia, sorry Uganda, and specially अगर उगांडा बॉलिंग फर्स्ट कर लेता है मुझे लगता है कि ये मैच अच्छा बन सकता है। हेड टू हेड रिकॉर्ड्स अगर आप देखेंगे दोस्तों 2022 में अप्रैल मंथ पे हुआ था लास्ट हेड टू हेड, जहाँ पे नमीबिया 185 बनाए थे दोस्तों, बट सात विकेट लॉस किया था नमीबिया ने उस मैच में। टॉप स्कोरर थे जान स्मिथ इकहत्तर रन, क्रेग विलियम्स का इकतीस, जान फ्रेलिंग का 20 रन था दोस्तों उस मैच में। स्मिथ का देखो बॉलिंग से छः विकेट, फिर लुंगामिनी दो, फ्रीलिंग एंड स्कोल्स का वन विकेट ईच। उगांडा ने 130 तक पहुंच पाया था दोस्तों 10 विकेट लॉस करते हुए। साइमन सिसाजी का दोस्तों रन था 58, दिनेश नकरानी 27। बॉलर में से दिनेश नकरानी, कॉस्मस एंड फ्रैंक नसुबुगा का वन विकेट ईच। फिर दोस्तों सेम सीरीज का ही पार्ट था जहाँ पे नमीबिया 177 बनाया था चार विकेट में, इरास्मस का शतक, कोएट्जे का 39, best bowler Gerard Erasmus and T Lungameni एक विकेट। उगांडा ने चेस कर दिया था because of देखो रियाजत अली शाह चल गया था, दिनेश नकरानी चल गया था, सतहत्तर सत्तावन चौबीस केनेथ वाइस हुआ।
Best bowler Riazat Ali Shah दो wicket, Dinesh Nakrani, Henry Senondo and एक वन विकेट ईच। इसी सीरीज में एक और मैच हुआ था जहाँ पे दोस्तों नमीबिया ने विन किया था और उसमें बाकी तो सभी नमीबिया ने विन किया out of five last their eight eight matches, उसमें स्मिथ का दो विकेट था। तो स्मिथ बॉलिंग से इस टीम के अगेंस्ट परफॉर्मेंस अच्छा करता है। रियाजत अली शाह बहुत ही अच्छे चॉइस है, दिनेश नकरानी भी मस्ट पिक प्लेयर होना चाहिए। अब चलते हैं दोस्तों फटाफट से हम लोग कहाँ पे ड्रीम इलेवन टीम में। दोस्तों आ, मैं आपके सामने यहाँ पे टीम क्रिएट करूंगा। अगर देखोगे जैन ग्रीन से वे बेटर है सैमन सिसाजी, तो मैं सिसाजी के साथ जा रहा हूँ। यहाँ से निको दविन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, मुकुसा नहीं लूंगा। वैन लिंगन ठीक ठाक चॉइस रहेंगे, फिलहाल मैंने रख लिया दोस्तों Van Lingen left arm orthodox है और ओपोनेंट के पास ऑफ स्पिन बॉलर नसुबुगा वगैरह खेल सकता है, ऐसा मुझे लग रहा है कि नसुबुगा खेल लेगा इस मैच में। दोस्तों बैटिंग सेक्शन में अगर आप देखते हो तो वहाँ पे मैं कुछ चॉइसेस नहीं ले रहा हूँ। Riazat must pick, David Wiese must pick, Gerhard Erasmus must pick है। फ्रीलिंक मैं सोच रहा हूँ इनके बारे में। अल्पेश रमजानी हमारे लिए मस्ट पिक है, जज स्पीथ हमारे लिए मस्ट पिक रहेगा, धीरेश शकरानी देखो लास्ट मैच में सिलेक्ट ये बहुत खराब परफॉर्मेंस था इसलिए इनका सिलेक्शन बहुत लेस हो गया, बट आप सबको पता होगा इसका quality. Dinesh Shakrani must pick player होना चाहिए आपके लिए। हेड्रो सेडोडो मैं फिलहाल नहीं लूँगा। बिलाल हुसैन बॉल फर्स्ट जरूर ट्राई कर सकते हो। बर्नस कॉल्स एनी डे सबसे सेफेस्ट चॉइस रहेगा। टी लुंगामेनी भी डिसेंट चॉइस है, बट अगर आप अगर देखोगे यहाँ पे मैंने किसको मिस किया, फ्रीलिंग को मिस किया, तो मैं फिलहाल फ्रीलिंग के साथ ही जा रहा हूँ। चाहो तो बॉलिंग फर्स्ट होता है, स्पेशली बॉलिंग फर्स्ट में लुंगामेनी के साथ जाओ बेटर होगा, बट अगर बैटिंग फर्स्ट होता है तो फ्रीलिंग आपके लिए डिसेंट चॉइस हो सकता है, ठीक है। यहाँ से जो मेरा टीम रहेगा कुछ ऐसा, और इसमें मेरा जो कैप्टन बनेंगे जो बॉलिंग फर्स्ट होता है तो रियाजत एंड अल्पेश रमजानी बढ़िया चॉइस रहेगा, या फिर रियाजत दिनेश शकरानी अगर इनका मतलब उगांडा का बॉल फर्स्ट होता है तो सही चॉइस है। बट अगर आप any day safe safe combination जाना चाहते हो तो ये भी बहुत बुरे ऑप्शन नहीं है, या फिर निको दविन को भी आप कैप बना सकते हो कुछ ऐसा। तो फिलहाल मैं मैरू इरासमस एंड रियाजत अली शाह के साथ जाना हूँ एस कैप बीसी। फिलहाल ये रहेगा मेरा टीम। इस मैच के रिलेटेड कुछ भी और अपडेट हुआ नेक्स्ट मैच के कवरेज या फिर वह डेमो टीम शेयर होगा आपके साथ टेलीग्राम पे, जुड़ना है आपको टेलीग्राम, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे। दोस्तों डेविड वीजे भी अच्छे चॉइस रहेंगे, बट इसको टीम मार्क करके खेल रहा है, ठीक है। फिलहाल ये रहेगा कवरेज, नेक्स्ट मैच के अपडेट के साथ मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। थैंक यू दोस्तों।